तो यार welcome back to Wrestle Reporter मैं हूँ आपका Reporter Prince और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले है Roman Reigns के बारे में आज की वीडियो, especially Roman Reigns के फैंस के लिए बनिये तो अगर आप भी Roman Reigns के फैन हो तो आप इस वीडियो को सबसे पहले लाइक कर दो क्योंकि ये वीडियो आप ही लोगों के डिमान पर बनी है आप मेंसे काफ़ी सारे लोग मुझसे कॉमेंट करके इसके बारे में पूछते रहते हो कि भाई रोमन रेंस ने अपने इंट्रेंस इस्टाइल को क्यों चेंज किया तो फिर आज की इस वीडियो में हम उसी बारे में बात करने वाले हैं तो फिर चल ये फ्रेंड्स बिना डाइम वेश्ट के सुरू करते हैं तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि जब दसील्ड ने यानि कि रोमन रेंस डीन एम्रोज और सेथ रोलिंस की टीम ने डव्डब्ली में अपना डेब्यू किया था तो इन तिनों की टीम वन अप दबेश्ट टीम तो थी लेकिन याँ पर स्पेसल बात ये भी थी कि दसील्ड की टीम क्राउड एरिया से इन्टरेंस करती थी यानि कि ये तिनों में फैंस के बीच में से इन्टरेंस करते हुए दिखाई देते थे जहां बाकि अधर सुपरश्टार्स हमें नॉर्मल इन्टरेंस करते हुए दिखाई देते थे इन्टरेंस एरिया से हाला कि जब Silt 2T यानि कि जब Silt का break up हुआ तो Dean Ambrose और Seth Rollins ने भी normal entrance करना start कर दिया लेकिन Roman Reigns उसके बाद भी fans के बीच में से ही entrance करते हुए दिखाई दिये लेकिन Roman Reigns के fans के लिए एक stalking time तब है जब Roman Reigns ने भी अपने entrance style को change कर दिया कि crowd की तरफ से Roman Reigns का entrance करना ban हो चुका है लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ऐसी कुछ भी बात नहीं है आपको मैं बता दूँ कि Roman Reigns के लिए crowd की तरफ से entrance करना कोई भी असान बात नहीं थी क्यूंकि यहाँ पर Roman Reigns जब crowd की तरफ से entrance करते थे तो वहाँ पर काफी सारे fans होते थे और वहाँ पर सभी fans उने चुने की कोसिस करते थे पहले तो हालाद उतने बुरे नहीं थे लेकिन आप सभी को पता होगा कि बाद में Roman Reigns को fans की तरफ से काफी बुरी तरफ से hate मिलनी सुरू हो गई और इस वज़े से उनका crowd की तरफ से entrance करना काफी ज़्यादा dangerous भी हो गया तो मैं आपको बता दूँ कि Roman Reigns ने खुद एक interview में इसके बारे में बताया था मुझे crowd की तरफ से entrance करने में काफी problem होती थी क्योंकि fans वहाँ पर मुझे चुने की कोसिस करते थे मुझे grab करने की कोसिस करते थे और कभी-कभी तो Roman Reigns के गलत चीज़ों पर भी हाथ लगा देते थे तो फिर ऐसे मैं आप यहाँ पर इमेजिन कर सकते हो कि यह Roman Reigns के लिए कितना ज़्यादा खतरनाक रहा होगा और even Roman Reigns ने जो यह सभी interview में बाते बतायी थे उसका कुछ example हमने live telecast में भी देखा था एक बार तो मैंने रॉक के एपिसोड में देखा था कि Roman Reigns जब वहांते जा रहे थे तो जवर्जस्ती किसी फैन ने Roman Reigns को kiss कर दिया था और एक बार WrestleMania 31 में आपको याद होगा कि WrestleMania 31 में जब Roman Reigns अपना entrance कर रहे थे तो उस टाइम उनके सामने कोई fan आके खड़ा हो गया था और उसे Roman Reigns को काफी गुसे में धक्का भी देना पड़ा था जो कि Roman Reigns के character में बिलकुल भी suit नहीं कर रहा था क्यूंकि Roman Reigns एक face है लेकिन फिर भी Roman Reigns क्या कर सकते हैं अगर इस तरह से कोई fan उनके सामने behave करेगा तो उनको भी तो गुसा आए गई और Roman Reigns ने तो इसके बारे में बताया भी था कि उन्हें crowd से entrance करने में काफी ज़्यादा मज़ा भी आता था लेकिन कभी कभी ये काफी ज़्यादा डराओना भी हो जाता तो आप समझ सकते हो कि यहाँ पर कुछ security reasons थे जिसके वज़े से इस entrance को बदलना पड़ा और अब इन बार Roman Reigns वैसे entrance करते होए दिखाई थे जैसे कि वो पहले करते थे और या फिर अगर यहाँ पर sales की reunion वापस चे होती है तो फिर हमें Roman Reigns crowd से entrance करते होए दिखाई तो देंगे ही तो फिर यार आप भी मुझे comment करके बताओ कि आपको Roman Reigns का crowd area की तरफ से entrance करना ज़्यादा पसं चैनल को subscribe भी कर देना त्यार मिलते हैं अगले वीडियो में